हेलो एवरीवन, मेरा नाम राज, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पे। फिर से ला चुका हूँ अफोर्डेबल प्राइस में नियर बाय स्टेशन वाला प्रॉपर्टी दोस्तों। रेरा रजिस्टर्ड प्रॉपर्टी है, नेशनलाइज बैंक लोन हो जाएगा और यहाँ पर आपको 1 RK, 1 BHK, 2 BHK तीनों ऑप्शन अवेलेबल है। अगर आपका बजट कम है तो आप यहाँ पर 13.5 लाख का बजट का भी फ्लैट में जा सकते हो, which is negotiable रहेगा। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा शानदार सा 1 BHK। आप लोग को क्या करना है, पूरा वीडियो को देख लेना है, आपका डाउन पेमेंट कितना आएगा, EMI कितना आएगा, चाहे वो 1 BHK हो, RK हो, 2 BHK हो, कौन सा सिटी है, कौन सा डिस्ट्रिक्ट है, वो सारी चीज़ इस वीडियो में मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा। सभी लोगों से रिक्वेस्ट है, चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना, क्योंकि आज का जो प्रॉपर्टी है बहुत ही प्राइम लोकेशन है। अगर आप चाहते हो मुंबई की तरफ आप जॉब करते हो, आपको 2 से 3 मिनट का डिस्टेंस में आपका रेलवे स्टेशन मिल जाए। वॉकिंग डिस्टेंस, ड्राइविंग डिस्टेंस में नहीं बोल रहा हूँ, वॉकिंग डिस्टेंस रहेगा आपका 2 मिनट रेलवे स्टेशन रहेगा। आप रात को 2 बजे आएंगे तो भी पैदल आप 2 से 3 मिनट पर आप अपने घर पर पहुंच जाएंगे दोस्तों। रोड टच प्रॉपर्टी है, G+7 का प्रॉपर्टी है। एमिनिटीज़ भी इस प्रोजेक्ट पर आपको मिल जाएगा। साथ ही साथ एमिनिटीज़ ज़्यादा होने के बावजूद भी यहाँ पर आपको बहुत ही कम कीमत पर मिल रहा है 1 BHK दोस्तों। तो आज का जो प्रॉपर्टी रहेगा बहुत ही शानदार प्रॉपर्टी है और यहाँ पर आपको 1 BHK starting area में आपको बता देता हूँ, 400 स्क्वायर फीट से लेके आपको 570 स्क्वायर फीट तक आपको यहाँ पर एक 1 BHK मिल जाएगा। जैसे कि मैंने आपको बताया, आपका कम बजट है, 1 BHK चाहिए तो आपको 400 स्क्वायर फीट में जाना चाहिए। अगर आपका बजट अच्छा खासा है तो आप जा सकते हो 570 स्क्वायर फीट तक। तो स्टार्टिंग से लेके लाइक मिनिमम से लेके मैक्सिमम का प्राइस मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा, ताकि कोई भी कंफ्यूजन आपका मन में ना रहे। 1 RK यहाँ पर आपको मिल जाएगा 320 स्क्वायर फीट से लेके 390 स्क्वायर फीट तक आपको 1 RK का फ्लैट मिल जाएगा। 2 BHK यहाँ पर आपको मिल जाएगा 575 स्क्वायर फीट का, यानी कि 775 स्क्वायर फीट का 2 BHK यहाँ पर ऑप्शन अवेलेबल है। 2 BHK ज़्यादा यूनिट नहीं है, लाइक 2 BHK का सेम ही एरिया आपको मिलेगा 775 स्क्वायर फीट का। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको मिल जाएगा लिविंग। आज जो मैं आपको फ्लैट दिखा रहा हूँ ये है आपका 535 स्क्वायर फीट का सैंपल फ्लैट। इस वाले प्रोजेक्ट का ये सैंपल फ्लैट है, बहुत ही प्यारा सा फ्लैट है दोस्तों। फ्लैट को देख लीजिए, 100% आपको ये वाला फ्लैट पसंद आएगा दोस्तों। जिस तरीके से कस्टमाइज करके रखा गया है ये वाला फ्लैट, आप भी कुछ इस तरीके का कम खर्चे में आपको इस तरीके का फ्लैट बन जाएगा। जैसे कि आप देख सकते हो लिविंग का साइज आप देख सकते हो, ये 12 फीट का आसपास ये आपका लंबाई में आपका लिविंग रहेगा। ऐसे में आपको यूज करने के लिए कितना मिलेगा, 9 9.5 फीट का आसपास। तो 12 फीट आपका लंबा, ऐसे में आपको 9 फीट का आसपास यूज करने के लिए मिलेगा। ये आपका लिविंग हो गया दोस्तों। और जैसे आप एंट्री करेंगे इस तरफ आप कैबिनेट बना सकते हो। जैसे कि आप देख सकते हो ऑलरेडी हमने यहाँ पर टीवी एक रख दिया है। फ्रंट वॉल में आप देख सकते हो यहाँ पर हमने सनमाई फिनिश के साथ में फर्निश वर्क करके रखा है। कुछ अगर आपको पेड़ पौधे लगाना अच्छा लगता है तो आप यहाँ पर रख सकते हो, या फिर रिमोट वगैरह रखना है वो भी आप रख सकते हो, बुक्स वगैरह रखना है, जो भी आपका अकॉर्डिंग आप सेट कर सकते हो। यहाँ पर इस तरीके का हमने सनमाई फिनिश के साथ में फर्निश वर्क करके रख दिया है। नीचे हमने 3 ड्रॉर बना के रखा है, जैसे कि आप देख सकते हो बड़े बड़े हमने यहाँ पर ड्रॉर बनाकर रख दिया है ताकि सैंपल फ्लैट और भी अच्छी तरीके से निखर के आ जाए। इस तरफ अगर आप देखोगे तो एल शेप में आपका ये सोफा आपका लग जाएगा। आप देख लीजिए इस वाले फ्लैट को, एक आइडिया आपको लग जाएगा कम खर्चे में कैसे आप इस वाले फ्लैट को एक अच्छी तरीके से फर्निश बना सकते हो। और फर्निश का भी जो भी खर्चा रहेगा ना वो भी मैं आपको एक रफली बता दूंगा अगर आपको बनाना है तो। एल शेप में आपका ये सोफा आ गया, बीच में एक आपका सेटर वाला ग्लास का टेबल आ जाएगा।
और यहाँ पर इजीली 6 लोग तो आराम से बैठ सकते हैं ये वाला सोफा। बाकी अगर आप चाहते हो तो 2 चेयर आप यहाँ पर भी रख सकते हो। और लिविंग का बाहर आपको मिल जाएगा यहाँ पर बालकनी। ये रहा दोस्तों, ये है आपका बालकनी। 3.5 फीट का आसपास चौड़ाई है और लंबाई में अप्रोक्स 6 फीट का आसपास रहेगा। लंबाई में 6 फीट, ऐसे में आपको 3.5 फीट का आसपास मिल जाएगा। बाहर का व्यू देख लीजिए, कुछ इस तरीके का आपको बाहर का व्यू मिल जाता है। फ्लैट को देखने के बाद हम नीचे भी जाएंगे और नीचे जाके बिल्डिंग को भी मैं आपको दिखाऊंगा किस तरीके से काम हुआ है इस वाले बिल्डिंग पे। एक बार आप यहाँ से देख लीजिए, ये आपका लिविंग हो गया दोस्तों। वीडियो को आप लाइक कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर कर दीजिए दोस्तों, जिनको कम EMI का रिक्वायरमेंट है, कम बजट है उनका, नियर बाय स्टेशन प्रॉपर्टी चाहिए, लीगली प्रॉपर्टी चाहिए, रेरा रजिस्टर्ड होना चाहिए, नेशनलाइज बैंक लोन होना चाहिए, तो आप इस वाले प्रॉपर्टी पे विजिट कर सकते हो। इस तरफ अगर आप देखोगे तो ये आपका मिल जाएगा आपका किचन, देख लीजिए बिग साइज का आपको मिल जाएगा यहाँ पर किचन। इस तरफ आपका ग्रीन मार्बल का ये प्लेटफॉर्म है। प्लेटफॉर्म छोड़ के आपको बहुत सारी स्पेस आपको यूज करने के लिए मिल जाएगा ये वाला किचन पे। फ्रंट वॉल में आप देख लीजिए पूरा वॉल टू वॉल यहाँ पर आपको टाइल्स लगा कर दिए गए हैं। वेंटिलेशन के लिए बड़ा सा विंडो यहाँ पर आपको मिल जाएगा। स्टेनलेस स्टील का आपको सिंक है, पानी आपको मिल जाएगा, 24 आवर्स यूज करने के लिए आपको पानी मिल जाएगा। अब हम देख लेते हैं टॉयलेट और बाथरूम को। इस तरफ अगर आप आओगे तो ये आपका पैसेज हो गया और ऊपर आप देख लीजिए, ऊपर आपको वाटर टैंक के लिए जगह आपको यहाँ पर मिल जाता है। नीचे आपका टॉयलेट और बाथरूम रहेगा। इस तरफ अगर आप आओगे तो इस तरफ आपको मिल जाएगा बड़ा सा एक बाथरूम। आइए देख लेते हैं, शानदार सा मिल जाएगा यहाँ पर बाथरूम। देखिए कितना बड़ा आपको यहाँ पर बाथरूम मिल जाता है। साइज आप देख सकते हो अप्रोक्स ये 10 फीट का आसपास लंबा रहेगा, ऐसे में आपको 4 फीट का आसपास रहेगा। वॉल टू वॉल शानदार टाइल्स यहाँ पर आपको लगाकर दिए गए हैं। बाजू वाला फ्लैट पे अभी काम चल रहा है, इसकी वजह से आपको थोड़ा सा वॉइस का थोड़ा सा आपको डिस्टर्बेंस हो रहा होगा, इसके लिए मैं माफी चाहता हूँ सभी व्यूअर्स और सब्सक्राइबर्स से। और ये है आपका टॉयलेट। टॉयलेट आप देख सकते हो 4 फीट ऐसे, ऐसे में आपको 4 फीट, तो 4 बाय 4 का आसपास ये हो गया आपका toilet. Same as it is शानदार क्वालिटी का, ब्रांडेड क्वालिटी के यहाँ पर आपको टाइल्स लगा कर दिए गए। छोटे प्राइस है, इसका मतलब ये नहीं कि कॉस्ट कटिंग किया है दोस्तों, हर चीज़ को बारीकी से ध्यान में रखते हुए ही काम किया है दोस्तों। इस तरफ अगर आप आओगे तो इस तरफ आपको मिल जाएगा आपका बेडरूम। शानदार सा बेडरूम है, आप देख सकते हो। बेड हमने लगा दिया, वार्डरोब यहाँ पर हमने सेट कर दिया, बाकी का एरिया आप यहाँ पर यूज कर सकते हो अपने बेडरूम में। यहाँ पर आप देख सकते हो सेंटर में हमारा बेड लग गया और इस तरफ भी अगर आप देखोगे तो इस तरफ हमारा ड्रेसिंग टेबल एक आ गया। और यहाँ से मैं चाहूंगा एक बार आपको वार्डरोब को दिखा देने के लिए, कुछ इस तरीके का आपका वार्डरोब रहेगा। ऊपर आप यहाँ पर कैबिनेट वगैरह भी बना सकते हो, कुछ एक्स्ट्रा आपका कपड़ा है तो आप ऊपर भी रख सकते हो जो आप रेगुलर यूज़ नहीं करते हो वो। नीचे भी एक आपका टेबल आ जाएगा, जैसे कि आप देख सकते हो आपका मोबाइल वगैरह चार्जिंग करना है उसका ऊपर रखना है तो आप वो भी कर सकते हो। बाहर का व्यू आप देख लीजिए, यहाँ पर आपको बालकनी नहीं मिलता है लेकिन आपको बड़ा सा एक विंडो मिल जाएगा। प्लस ये आपका बाहर का व्यू रहेगा कुछ इस तरीके का। स्टेशन से मात्र 2 minute walking distance, RERA registered property, G+6 का ये बिल्डिंग है दोस्तों। तो चलिए अभी चलते हैं नीचे और देख लेते हैं इस वाले प्रोजेक्ट का कितना काम हुआ है और कौन सा फ्लैट कितने प्राइस में आपको मिलेगा। चलिए फटाफट चलते हैं नीचे और देख लेते हैं प्रोजेक्ट को।
तो दोस्तों अब मैं आ चुका हूँ प्रोजेक्ट का नीचे। जैसे कि आप देख सकते हो ये है हमारा फेज़ 2। सबसे पहले तो मैं आपको दिखाना चाहूँगा फेज़ 1, जिस पे हमारा काफ़ी सारे फैमिली रहने के लिए आ चुका है। ओसी रिसीव वाला हमारा प्रॉपर्टी है, ये वाला जो आप देख पा रहे हो G+3 का बिल्डिंग है। ये वाला हमारा फेज़ 1 है जिसमें पूरा का पूरा सोल्ड आउट हो चुका है। बाकी जो फेज़ 2 है वो एक बिल्डिंग ये है एल शेप में, ये वाला बिल्डिंग है जिसमें 100 प्लस यूनिट हमारे पास अवेलेबल था, पूरा सोल्ड आउट हो चुका है। गिन के 2 से 3 फ्लैट हमारे पास इस वाले बिल्डिंग पे अवेलेबल है। अगर आप इस तरफ देखोगे तो इस तरफ आपको मिल जाएगा प्ले एरिया है दोस्तों, ये है आपका प्ले एरिया। और इस तरफ अगर आप देखोगे तो इंडोर गेम आपका क्लब हाउस वगैरह, ये वाला जो आप देख पा रहे हो G+1 का, ये हमारा क्लब हाउस है। अभी जो मैं आपको दिखा रहा था सैंपल फ्लैट, वो इस वाले बिल्डिंग पे दिखा रहा था। इसका जो पोजीशन है कम से कम आपको नवंबर दिसंबर तक आपको पोजीशन मिल जाएगा। G+7 का ये वाला भी बिल्डिंग है, ये भी आपका G+7 का है एल शेप में। इसमें पूरा फ्लैट सोल्ड आउट हो चुका है और जैसे कि मैंने आपको बताया सिर्फ 2 से 3 यूनिट हमारे पास अवेलेबल है। एक बार मैं आपको नीचे का एरिया दिखा देता हूँ तो एक आपको आइडिया लग जाएगा। ये पूरा आपका स्टील आपको पार्किंग दिए गए, कुछ आपको यूनिट्स नीचे देखने के लिए मिलेगा, हालांकि वो अवेलेबल नहीं है। बाकी का पूरा एरिया आपको यहाँ पर पार्किंग दिए गए, तो पार्किंग के लिए भी कोई भी दिक्कत नहीं है। चारों तरफ आपको यहाँ पर सीसीटीवी कैमरा लगा कर दिए गए हैं। प्रोजेक्ट में आपका सिक्योरिटी गार्ड भी अवेलेबल रहेगा। एक बार मैं आपको यहाँ पर लॉबी को दिखाना चाहूँगा जो कि बहुत ही ब्यूटीफुल लॉबी है दोस्तों। ज़्यादातर बिल्डर आपको इस तरीके का लॉबी बनाकर नहीं देते हैं जिस तरीके से यहाँ पर आपको बनाकर दिए गए हैं लॉबी। और जैसे कि मैंने आपको बताया था कि चारों तरफ आपको सीसीटीवी कैमरा लगा कर दिए गए हैं, जैसे कि आप देख सकते हो कॉर्नर पे है, यहाँ पर एंट्री करते वक्त आपको यहाँ पर मिल जाएगा। प्लस ये जो प्रोजेक्ट है ना प्राइम लोकेशन है दोस्तों, जस्ट आपका 2 मिनट वॉकिंग डिस्टेंस रहेगा। रोड टच प्रॉपर्टी है, बिल्डिंग से नीचे उतरती ही आपको सारे सुख सुविधा अवेलेबल है। अगर मैं स्कूल कॉलेजेस की बात करूँ तो कॉलेज आपका ज़्यादा से ज़्यादा 4 से 5 मिनट का वॉकिंग डिस्टेंस रहेगा। बसेस भी सुविधा अवेलेबल है। प्रोजेक्ट का बाहर जैसे कि मैंने आपको बताया रोड टच प्रॉपर्टी है, तो बिल्कुल आप यहाँ से बाहर निकलेंगे तो आपका सड़कें है, सड़कें के बगल में आपका बस आ जाता है, तो आपका बच्चों के लिए भी जो स्कूल है कॉलेज है उसके लिए भी आपको बिल्कुल भी परेशानी लेना नहीं है। एक बार मैं आपको दिखा देता हूँ यहाँ पर लॉबी, जो कि बहुत ही शानदार तरीके से आपको यहाँ पर बना कर दिया गया लॉबी। इसके बाद में हम प्राइसिंग के बारे में बात करेंगे दोस्तों। ये आप देख लीजिए, ये आपका लॉबी, ये पूरा आपका पीसीसी हो जाएगा। जैसे आपको पोजीशन वगैरह का टाइम आ जाएगा उस टाइम पे ये पूरा आपका पीसीसी आ जाएगा दोस्तों। जैसे कि आपने देखा फेज 2 में वहां पर कर दिया है। शानदार सा लॉबी देख लीजिए। ज़्यादातर बिल्डर आपको कॉस्ट कटिंग करते हैं दोस्तों, लेकिन यहाँ पर वो सारी चीज़ आपको देखने के लिए नहीं मिलेगा। कम प्राइस है इसका मतलब ये नहीं कि कॉस्ट कटिंग किया है दोस्तों। शानदार सा ब्यूटीफुल वॉल टू वॉल यहाँ पर आपको टाइल्स लगा कर दिए गए हैं, आप देख सकते हो। अब हम बात कर लेते हैं यहाँ का प्राइस और सारी चीज़। सबसे पहले तो मैं आपको लोकेशन बताना चाहूँगा। प्रॉपर्टी है हमारा शेलू रेलवे स्टेशन से मात्र 2 मिनट वॉकिंग डिस्टेंस है दोस्तों। गिन के 2 मिनट वॉकिंग पे आप रेलवे स्टेशन पहुंच जाएंगे। अब शेलू कहाँ पर है काफ़ी सारे लोगों को नहीं पता रहेगा। शेलू है रायगढ़ डिस्ट्रिक्ट, तालुका कर्जत, स्टेट महाराष्ट्र में, मुंबई से तकरीबन 2 घंटे का डिस्टेंस में आता है ये शेलू सिटी। प्राइसिंग की बात कर लेते हैं। 1 RK यहाँ पर आपको मिल जाएगा 320 स्क्वायर फीट से 1 RK starting रहेगा, जिसका प्राइस रहेगा 13,50,000 विथ रजिस्ट्रेशन के साथ में आपको मिल जाएगा। एम्यूनिटीज के साथ में 13.5 लाख का बजट में 1 RK यहाँ पर आपको मिल जाएगा। 1 BHK काफ़ी सारा ऑप्शन अवेलेबल है। जैसे कि मैंने आपको बताया मिनिमम एरिया आपका 400 स्क्वायर फीट से लेके 570 स्क्वायर फीट तक आपको मिल जाएगा। स्टार्टिंग प्राइस रहेगा 16,50,000 से लेके 22,50,000 तक मिल जाएगा। बजट के अकॉर्डिंग आप शिफ्ट हो सकते हो, ज़रूरी नहीं है कि आपको 570 का ही लेना है। आपका कम बजट है तो आप 400 स्क्वायर फीट पे भी जा सकते हो। 400 स्क्वायर फीट का ऊपर भी काफ़ी सारी एरिया है, आप दिए गए नंबर पर कॉल करेंगे तो आपको पूरा ये कॉस्ट शीट मिल जाएगा दोस्तों। 2 BHK single option available है 775 स्क्वायर फीट का और प्राइस आपका चला जाएगा 30 लाख विथ रजिस्ट्रेशन। सारे प्राइस which is negotiable रहेगा। नियर बाय स्टेशन है, पोजीशन भी आपका नवंबर से दिसंबर तक आपको मिल जाएगा। डाउन पेमेंट की बात कर लेते हैं। अप्रॉक्स डाउन पेमेंट जो रहेगा वो 10% रहेगा। जैसे कि सारे प्रोजेक्ट में आपको 10% डाउन पेमेंट देना पड़ता है, हालांकि कई कई प्रोजेक्ट पर आपको 5% डाउन पेमेंट भी हो जाता है। अप्रॉक्स 1 RK के लिए 1,30,000 का आसपास आ जाएगा। 1 BHK के लिए कम से कम आपका 1,70,000 1,60,000 का आसपास आ जाएगा। और 2 BHK अगर आपको डाउन पेमेंट जाना है तो 2 BHK approx आपका 3 लाख से लेकर 3.5 लाख का आसपास डाउन पेमेंट आ जाएगा। डिपेंड करेगा आपका सैलरी इनकम, बैंक आपको कितना लोन देता है। एक रफली मैंने आपको 10% बताया कि काफ़ी सारे लोग एक 20,000 का आसपास कमाते हैं, लेकिन उनको 2 BHK का रिक्वायरमेंट रहता है, लेकिन सैलरी जितना है उतना ही आपको लोन दिया जाएगा, इससे ज़्यादा आपको लोन नहीं दिया जाएगा। तो अगर आप फैमिली अगर बड़े हैं, ज़्यादा लोग कमाते हैं तो ज्वाइन करके भी ले सकते हैं। तो दिए गए नंबर पे आप लोग कॉल करके विजिट के लिए प्लानिंग जरूर कर लेना। प्रॉपर्टी कैसे लगा कमेंट सेक्शन में मुझे लिख के जरूर बताना। Thanks for watching. मैं मिलता हूँ किसी और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।